हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करने वाले हैं Srinivasa Ramanujan talent search test in mathematics 2022। अगर आप बिहार के निवासी हैं और आप जो है क्लास सिक्स से लेकर बारहवीं में पढ़ाई कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है लैपटॉप जीतने का और जो है कैश प्राइज जीतने का। इसमें देखिए साफ साफ बोला गया, प्रतियोगिता में भाग लेने वाले विजेताओं को पुरस्कार स्वरूप लैपटॉप एवं नगद राशि दिनांक 22 दिसंबर 2022 को प्रदान की जाएगी। इसमें कैसे आपको भाग लेना है इसकी हम जानकारी यहाँ पे बताने वाले हैं, पूरा कंप्लीट इंफॉर्मेशन। फ्रेंड्स, अगर आप मैथमेटिक्स में अच्छा खासा जो है नॉलेज रखते हैं, मैथमेटिक्स सॉल्व करना अच्छे से जानते हैं, तो आप इस जो है टैलेंट सर्च टेस्ट में जो है भाग ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा है और आपको जो है अच्छा खासा कैश प्राइज भी मिल जाएगा और एक लैपटॉप तो मिलेगा ही मिलेगा। इसके लिए online स्टार्ट है, आप जो है 3 दिसंबर 2022 तक जो है online apply कर सकते हैं और आपके अपने ही जिला में आपको जो है परीक्षा आयोजन की जाएगी और आपके अपने ही जिला में जो है एग्जाम देना है। अब कैसे देना है, क्या प्रोसेस है, online रजिस्ट्रेशन कैसे करेगा, पूरा कंप्लीट इंफॉर्मेशन फ्रेंड्स मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। सबसे पहले फ्रेंड्स आप ये देख लीजिए नोटिफिकेशन विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा जो है ये निकाली गई है। Bihar council on science and technology Tara Mandal Patna द्वारा ये आयोजित किया जा रहा है Srinivasa Ramanujan talent search test in mathematics 2022। इसमें बोला गया है कि प्रतियोगिता परीक्षा दिनांक 10 एवं 11 दिसंबर 2022 को आयोजित किया जाएगा। यानी जो है 10 और 11 को जो है आपके अपने ही जिला में, यहाँ पे देखिए बोला गया राज्य के सभी 38 जिलों में स्थापित राजकीय अभियंत्रण महाविद्यालय एवं राज्य पॉलिटेक्निक संस्था में सात वर्गों यानी जो है 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12वीं के लिए आयोजित की जा रही है। यानी जो राज्य में पॉलिटेक्निक कॉलेज हैं, जो आईटीआई कॉलेज हैं, उन्हीं कॉलेज में जो है बिहार के जितने 38 डिस्ट्रिक्ट हैं सब में है, तो वहां पे जो है इसका परीक्षा लिया जाएगा 10 एवं 11 दिसंबर को। और यहाँ पे बोला गया कि क्लास 6 से लेकर 12वीं तक अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आप जो है इस योजना में भाग ले सकते हैं, मतलब इस जो है टैलेंट सर्च टेस्ट में भाग ले सकते हैं। इसके लिए बोला गया कि इच्छुक छात्र नीचे दिए गए वेबसाइट पर निःशुल्क रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अभी मैं बताऊंगा कि कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए कोई भी आपको फी नहीं देना होता है। कई ऐसे जो है टैलेंट सर्च टेस्ट होते हैं जिसमें कैंडिडेट्स को 200-300 रुपए जमा करने होते हैं, फिर वो पार्टिसिपेट करते हैं। लेकिन यहाँ पे पार्टिसिपेट करने के लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं देना है। आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, आप एग्जाम में बैठेंगे, अच्छा मार्क्स लाएंगे। अगर आपका यहाँ पे जो है प्रतियोगिता में पास होते हैं तो आपका यहाँ पे जो है लैपटॉप और नगद राशि दी जाएगी। और इसको यह भी बताया गया है प्रतियोगिता में भाग लेने वाले विजेताओं को पुरस्कार स्वरूप लैपटॉप एवं नगद राशि 22 दिसंबर 2022 को ही प्रदान की जाएगी। और आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो 3 दिसंबर है। तो फ्रेंड्स ये जो नोटिफिकेशन है ना, ये जो है 30 तारीख को या 1 तारीख को ये नोटिफिकेशन जारी हुआ था और 27 तारीख को, सॉरी 29 तारीख को ऑफिशियली जो है Tara Mandal के द्वारा जो है मतलब जारी किया गया था। तो आप देख सकते हैं ना कितना जल्दी में ये जो है सारा चीज हो रहा है और आपका जो एग्जाम भी हो जाएगा 10 और 11 दिसंबर को हो जाएगा और 22 दिसंबर को Result आ जाएगा और आपको पुरस्कार भी 22 दिसंबर को मिल जाएगा। 3 दिसंबर इसका रजिस्ट्रेशन करने का जो है लास्ट डेट है। अब आइए जानते हैं कैसे आपको Form को भरना है। देखिए फ्रेंड्स, ये जो ऑफिशियली वेबसाइट है यहाँ से आपको Form को भरना है। इसका जो ऑफिशियली वेबसाइट है वो तो ओपन नहीं हो रहा है, जिसका नाम है B S B C S T. B C S T आप ओपन करेंगे ना तो ये जो है देख सकते हैं Tara Mandal जो है ना वहां से ये जो है रन किया जाता है वेबसाइट को और ये ओपन नहीं हो रहा है। लेकिन हमने यहाँ पे एक अल्टरनेटिव देखा, यहाँ पे देख सकते हैं ये लास्ट डेट 3 दिसंबर है और 8 दिसंबर को इसका Admit Card आ जाएगा और 11 दिसंबर को, 10 दिसंबर को आपका जो है एग्जाम होंगे और Result जो है 14 दिसंबर को आ जाएंगे और आपका जो प्रोग्राम होगा विजेता वाला वो 22 दिसंबर को, जिसमें कैश प्राइज एंड Laptop और सर्टिफिकेट और मेडल्स आपको दिए जाएंगे। यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन का डिटेल्स यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन करना है। अभी आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो अभी ये फिलहाल ओपन नहीं हो रहा, देख रहे हैं यहाँ पे ये जो है वेबसाइट अभी ओपन नहीं है, चलिए हो गया शायद, देख रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे ये ओपन हो रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें जो है प्रीवियस ईयर्स के Syllabus भी दिए गए हैं 6 से 12 के लिए, मतलब किस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे ये सब जो है यहाँ पे Syllabus दिया गया। आप यहाँ से आवेदन करेंगे। आवेदन करने के लिए देखिए यहाँ पे एक लिंक मिलेगा, Shri Ramanujan talent research test in mathematics 2022 registration link, आप इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको जो है इंपॉर्टेंट लिंक्स वगैरह दिए गए हैं, आप चेक कर सकते हैं। तो यहीं से आपको Form को भरना है। आप प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। इस तरह के आपको जो है मैथ क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। ऑफलाइन Form आपका होता है, ऑफलाइन एग्जाम होता है और इसको आपको जो है सॉल्व करने होते हैं। तो आप प्रैक्टिस अगर रेगुलर कर रहे हैं, रेगुलर पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको जरूर पता होगा सारा चीज ये क्वेश्चन वगैरह सॉल्व करने का आपके Syllabus का ही होता है। देखिए लेवल 2 है, क्लास 9th और 10th में जो क्वेश्चंस रहते हैं वो आपको यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ पे देखिए 11 से 12वीं के लेवल का जो है क्वेश्चन यहाँ पे आपको जो है दिया गया है, प्रीवियस ईयर से मतलब पेपर है, ताकि आप देखिए कि किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। समझ में आ रहा है ना फ्रेंड्स। तो इस तरह से आपको दिया गया है सारा चीज। आपको डायरेक्ट लिंक मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप क्लिक करके यहाँ पे आ सकते हैं। चलिए आप रजिस्ट्रेशन करने का तरीका बताते हैं। आप इस पे क्लिक करेंगे, जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके लिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन Form खुलेगा। इस तरह से देखिए यहाँ पे खुल के आएगा, यहाँ पे आपको मिलेगा रजिस्ट्रेशन करने का लिंक, आप इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने पे नहीं खुल रहा है तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन मिला लिंक फॉर रजिस्ट्रेशन, आप इस पे क्लिक करेंगे। इन्होंने जो है अलग से जो है एक लिंक दिया हुआ, आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे इस तरह से जो है देख सकते हैं खुलेगा। और यहाँ पे आपको बताना है कि क्लास आप किस क्लास में पढ़ाई कर रहे हैं, सिक्स में, सेवेंथ में, एट में, नाइन्थ में, टेन में, जो भी आपका है वो चूज करेंगे। अपना अप्लीकेंट नेम, आपका नाम क्या है, मदर नेम, फादर नेम, उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ की चॉइस करेंगे, जेंडर बताएंगे, मेल है, फीमेल है, थर्ड जेंडर जो भी है चूज करेंगे। मोबाइल नंबर अपना लिखेंगे, ईमेल आईडी लिखेंगे और सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो ईमेल को वेरीफाई कर लेंगे, ओटीपी जाएगा आपके मेल पे। नेशनलिटी चूज करेंगे, इंडियन, फॉरेनर या एनआरआई जो भी यहाँ चूज करेंगे। कोरस्पोंडेंस एड्रेस, आपका जो भी एड्रेस है आप अच्छे से एड्रेस को लिखेंगे, पिन कोड लिखेंगे। Name of school with address, जहां पढ़ाई कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए आपने यहाँ पे नौवीं क्लास चूज करा है तो नौवीं क्लास कहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं उसका पूरा नाम और प्रॉपर एड्रेस के साथ इसको आप Fill करेंगे। यहाँ पे आपको availability of mobile, laptop, tablet, अगर आपके पास मोबाइल है, लैपटॉप है, टैबलेट है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। यहाँ पे राज्य चूज करेंगे, बिहार आएगा। डिस्ट्रिक्ट बताएं किस डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं, तो आपका अपना डिस्ट्रिक्ट चूज करना है। यहाँ पे ब्लॉक चूज करना है कि आप किस ब्लॉक से आते हैं। यहाँ पे अपना जो है हाफ फोटोग्राफ अपलोड करनी है जो कि 20 से 50 के के बीच होनी चाहिए। यहाँ पे सिग्नेचर 20 से 50 के के बीच होनी चाहिए। यहाँ आपको डिक्लेयर करना है और यहाँ पे आपको रजिस्टर वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे फ्रेंड्स Form को सबमिट करते हैं, आपका Form इस तरह से सबमिट हो जाता है। यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है, आप इसे नोट कर लेंगे। प्रिंट आउट का भी ऑप्शन आ जाता है, तुरंत आपको पीडीएफ मिल जाता है। आप इसे प्रिंट आउट निकाल लेंगे, अपने पास हार्ड कॉपी जरूर रख लेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको जो है Form को apply करना है बिहार मैथमेटिक्स सोसाइटी के द्वारा जो है Shri Ramanujan talent research test in mathematics 2022 olympiad जो है class 6 से 12 के लिए जो है यहाँ पे जारी किया गया है। आपको मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप क्लिक करके जो सभी इन्फॉर्मेशन को देख सकते हैं, apply Link पे भी जा सकते हैं, नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। इसका जो प्रीवियस ईयर्स के मैथमेटिक्स के क्वेश्चन है उसको भी आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं और अपना तैयारी भी कर सकते हैं। तो पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन फ्रेंड्स आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप क्लिक करके जो सारी इन्फॉर्मेशन को देख सकते हैं। Bihar council on science and technology के द्वारा जो है ये सारी इन्फॉर्मेशन को दी गई है, आप जो है इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आया होगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए jobs talk by Dilip. Thank you for watching.
Audio Jungle.